नमस्कार, स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में। बात करते हैं अब तक की बड़ी खबर की। तीस दिसंबर के बाद महंगे पड़ेंगे पाँच सौ एक हजार के पुराने नोट। नोटबंदी पर मोदी सरकार एक और सख्त कदम उठाने जा रही है। खबरों के मुताबिक सरकार नया अध्यादेश लाने की तैयारी में है। इसके मुताबिक पाँच सौ और एक हजार के नोटों को एक सीमा से अधिक रखने पर सजा का प्रावधान किया जा रहा है। जानकारी के अनुसार सरकार ये प्रावधान करने की तैयारी में है कि किसी के पास पाँच सौ और एक हजार रुपए के दस से ज्यादा नोट न रहें। पुराने नोटों को बैंकों में जमा करने की अंतिम तारीख तीस दिसंबर को समाप्त हो रही है। हालांकि इसके बाद भी इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह तक आरबीआई के काउंटर्स पर पुराने नोटों को सीधे जमा कराया जा सकता है। सरकार ऐसा अध्यादेश या फिर कार्यकारी आदेश जारी करने की योजना बना रही है। इसके तहत दस हजार से ज्यादा की रकम के पाँच सौ या एक हजार के पुराने नोट को रखने पर अपराध माना जाएगा। हालांकि पाँच सौ और एक हजार रुपए के दस हजार नोट रखने की अनुमति होगी। माना जाता है कि ये अध्यादेश तीस दिसंबर को जारी किया जाएगा। नियम का उल्लंघन करने पर पचास हजार रुपए का आर्थिक दंड या जब्त राशि का पांच गुना जो भी ज्यादा होगा जुर्माने के तौर पर देना होगा। नगरीय मजिस्ट्रेट इस कानून से जुड़े उल्लंघन के मामलों की सुनवाई करेंगे। उल्लेखनीय है कि मोदी सरकार ने काला धन, नकली मुद्रा और टेरर फंडिंग से निपटने के लिए आठ नवंबर को पाँच सौ और एक हजार रुपए के पुराने नोटों पर बैन लगा दिया था। अर्थशास्त्रियों के मुताबिक तीस दिसंबर तक लगभग तेरह से तेरह दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए के पुराने नोट जमा हो जाएंगे। इससे पहले उन्नीस सौ अठहत्तर में तत्कालीन सरकार ने अध्यादेश के जरिए नोटबंदी लागू की थी। और अब नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गोवा एयरपोर्ट पर बड़ा हादसा टला, बाल बाल बचे एक सौ चौपन यात्री। छापे के बाद काले धन पर एक सौ सैंतीस प्रतिशत कर जुर्माना। सूरत के कारोबारी ने करवाया दो सौ छत्तीस अनाथ युवतियों का सामूहिक विवाह। पाकिस्तानी जेलों से रिहा किए गए दो सौ बीस मछुआरे भारत लौटे। और मुंबई सिटी पर पांच लाख रुपए का जुर्माना।